Hey guys, welcome to World Affairs. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Sri Lanka के बारे में। Sri Lanka आज के समय बहुत ज़्यादा प्रेशर में है from United States of America और यूनाइटेड नेशंस। इशू है FORCED Cremation, ज़बरदस्ती जो दाह संस्कार किया जा रहा है Sri Lanka की माइनॉरिटीज़ का, प्राइमरली मुस्लिम्स और Christians का, इसको लेकर Sri Lanka पर बहुत ज़्यादा प्रेशर बिल्डअप हो रहा है। पहली बात तो यहाँ पे आप अगर देखेंगे ये asia का मैप, ये हमारा प्यारा भारत है और यहाँ पे आपको दिखेगा ये Sri Lanka है। Sri Lanka की आबादी आज के समय रफली आप कह सकते हैं दो करोड़ अठारह लाख के आसपास है। और इस आबादी में जो रिलीजियस ग्रुप्स हैं उनको अगर हम देखें तो 70% लोग यहाँ पे फॉलो करते हैं Sri Lanka में बुद्धिज्म, करीब 12.5% हिंदुइज्म, इस्लाम फेथ को रफली आप कह सकते हैं 10% के आसपास, और क्रिश्चियनिटी 7.5%। तो आपके सामने ऑलमोस्ट 17%, 17-18% एक काफ़ी बड़ी आबादी है Sri Lanka की, ये फॉलो करती है इस्लाम या फिर क्रिश्चियनिटी को। अब इन दोनों रिलीजन्स में आपको ये पता होगा कि मरने के बाद बरियल किया जाता है, दफनाया जाता है। क्रिमिनेशन का कॉन्सेप्ट इन दोनों रिलीजन्स में एक्सेप्टेबल नहीं है। अब क्या है कि हाल ही में because of COVID nineteen Sri Lanka की सरकार ने निकाली एक पॉलिसी। इन्होंने ये कहा कि मार्च 2020 से जो भी डेड बॉडीज होगी Sri Lanka में जिनको पाया जाता है कि ये विक्टिम थे ऑफ कोविड नाइनटीन, इनका बरियल नहीं होगा, इनको ये दफनाएंगे नहीं, सीधा इनको करेंगे क्रिमेट। अब ऑब्वियस सी बात है, बहुत सारे जो वहाँ पे मुस्लिम्स हैं, Christians हैं, वो इसके अगेंस्ट थे। उन्होंने यहाँ पे प्रोटेस्ट किया, ये कहा कि हमारे रिलीजियस जो बिलीव्स हैं उसके अगेंस्ट है, मगर सरकार यहाँ पर ये कह रही है कि नहीं, हमारे हिसाब से ज़रा सेफ रहेगा कि अगर आप यहाँ पे बरियल नहीं करोगे। अब ये इशू जो है ये पहुँच चुका है यूएन के पास। यूनाइटेड नेशंस में जो human rights कमीशन है उसने प्रॉपरली Sri Lanka को वार्निंग दी है और यहाँ पर यह कहा है कि जो ज़बरदस्ती FORCED Cremation, ज़बरदस्ती जो आप दाह संस्कार कर रहे हो कोविड विक्टिम्स का, ये आपको अभी के अभी रोकना होगा। इस पर एक प्रॉपर रिपोर्ट है by United Nations Human Rights Office of High Commissioner की। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि Sri Lanka में जो कंपलसरी क्रिमिनेशन का रूल है फॉर कोविड नाइनटीन बॉडीज, ये कंटिन्यू आप लोग नहीं रख सकते, इसको आप चेंज करना होगा। और पहले तो देखो यूएन की तरफ से प्रेशर आया, उसके बाद जो USA का मीडिया है ये भी आज के समय आप आरोप लगा रहा है Sri Lanka पे कि Sri Lanka का जो बेसलेस FORCED Cremation पॉलिसी है इससे ट्रॉमा हो रहा है on the Muslim community. Primarily जो यहाँ पर फोकस है it is on the Muslim community. तो यूएन, यूएस मीडिया और उसके बाद अब प्रेशर आ रहा है from the US government itself. So यहाँ पे आप देखोगे ये ट्वीट है फ्रॉम the US government. ये लोग कह रहे हैं कि कोविड नाइनटीन ट्रेजेडी की वजह से बहुत लोग मर चुके हैं, हम ये चाहते हैं कि Sri Lanka की सरकार प्रॉपरली एड्रेस किया गवर्नमेंट ऑफ Sri Lanka को कि रिस्पेक्ट करो और एकोमोडेट करो जो भी रिलीजियस और कल्चरल ट्रेडिशंस होती हैं उनको, ताकि जो लोग भी जिनके मरे हैं यहाँ पे रिलेटिव्स या फिर दोस्त, वो रिस्पेक्टफुल तरीके से उनको फेयरवेल कर पाए in ways consistent with their beliefs. और सेम बात जो यूएस एम्बेसडर हैं टू Sri Lanka, इन्होंने भी दोहराई है। इन्होंने ये कहा है कि डब्ल्यू एच ओ भी कह चुका है कि कोविड नाइनटीन बॉडीज़ को आप बरी कर सकते हो, हाँ कुछ प्रिकॉशंस आपको रखनी होगी एक्स्ट्रा, मगर ओवरऑल उनके रिलीजियस बिलीफ्स को भी ध्यान में रखते हुए आप बरी कर सकते हो। सो इंटरनेशनल प्रेशर Sri Lanka पे इस वक्त बहुत ज़्यादा है। USA के सेनेटर्स भी अब यूएस प्रेसिडेंट को और श्रीलंकन गवर्नमेंट को लेटर लिख रहे हैं कि जल्द से जल्द हम चाहते हैं कि आपके जो ये लॉज हैं FORCED Cremation को लेकर ये चेंज हो, एमनेस्टी इंटरनेशनल। तो मेरे ख्याल से Sri Lanka में पिछले 20 साल में इस टाइप का प्रेशर किसी भी इशू को लेकर नहीं आया होगा जितना प्रेशर आ रहा है ऑन FORCED Cremation इशू। और एक बात यहाँ पे पॉइंट करने वाली ये भी है कि यूएन human rights कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में ये बात ऐड करी है कि ये सब जो Sri Lanka में हो रहा है ये पार्ट है अग्रेसिव नेशनलिज्म का। राष्ट्रवाद Sri Lanka में बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि मुस्लिम्स पर वहाँ पे काफ़ी अत्याचार हुए हैं। आगे ये लोग ये भी कह रहे हैं कि जो ये प्रैक्टिस है कि ज़बरदस्ती क्रिमिनेशन कराओ, सीधा हॉस्पिटल से पता लग गया कि जो पेशेंट था कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव था तो सीधा क्रिमिनेशन होगी, ये काफ़ी हद तक डिस्क्रिमिनेटरी है। यहाँ पे जो मेजोरिटी है ये फोर्स कर रही है अपनी प्रैक्टिसेस ऑन अदर्स। और यहाँ पे लिखा है कि ये एक साइन है पर्सिक्यूशन ऑफ मुस्लिम्स का और बाकी माइनॉरिटीज़ का इन Sri Lanka. और आगे इस रिपोर्ट में ये भी वार्न किया गया है कि इस टाइप के जो अगर आप एक्शन लोगे, माइनॉरिटीज़ को आप पुश करोगे तो इससे कम्युनल हार्मनी जाएगी, लोगों में नफरत बढ़ेगी, रिलीजियस टेंशन भी आपकी कंट्री में बढ़ सकती है। It will fuel hatred and violence, ये लिटरली कहा है यूएन ने। ना यहाँ पे आप पूछ सकते हैं वेट, तो Sri Lanka का जो ये लॉ है घूम फिर के इनका एक डोमेस्टिक इशू है, इस पर यूएन, USA, बाकी कुछ और कंट्रीज भी इस पर इतना कमेंट क्यों कर रही है? रीज़न यहाँ पर यह है कि Sri Lanka का जो सुप्रीम कोर्ट है उसने इस इशू को सुनने से मना कर दिया। बहुत सारी मुस्लिम फैमिलीज, कुछ क्रिश्चियन फैमिलीज भी इस इशू को लेकर, FORCED Cremation के इशू को लेकर ये गई Sri Lanka के सुप्रीम कोर्ट में। और यहाँ पे आप देखोगे आर्टिकल है, supreme court, Sri Lankan supreme court throws out case brought by families for whom cremation is against religious law. तो सिंस Sri Lanka का सुप्रीम कोर्ट इस इशू को सुन नहीं रहा, तो बहुत सारे जो ये संगठन है Sri Lanka में, जो फैमिलीज हैं, इन्होंने रिक्वेस्ट करी यूएन को, यूएस को कि ये यहाँ पे इंटरफेरेंस करे। तो अब ये यहाँ पे इस पे कमेंट कर रहे हैं। अब एक और बात यहाँ पे आपको बता दूं, एक और देश का यहाँ पे एंगल है, ये मालदीव्स। अगर आप यहाँ पर देखें, ये इंडिया है, ये Sri Lanka है और यहाँ पे आइलैंड नेशन है ऑफ मालदीव्स। दिसंबर 14 2020 को पिछले महीने मालदीव्स के जो विदेश मंत्री हैं अब्दुल्ला शाहिद, इन्होंने ट्वीट करी। इन्होंने ये कहा कि हमें एक रिक्वेस्ट आई है Sri Lanka के प्रेसिडेंट की तरफ से। इन्होंने ये कहा है कि क्यों ना अभी के लिए हमारे देश में जो भी मुस्लिम्स हैं, प्राइमरली जो भी मुस्लिम्स हैं, जो कोविड नाइन्टीन विक्टिम्स थे, जो अब मर चुके हैं, इनकी डेड बॉडी हम Sri Lanka से यहाँ पे ले आएंगे मालदीव्स में। और मालदीव्स में आपके पास बहुत सारे आइलैंड्स हैं, आप आइलैंड्स में यहाँ पे इनको दफना दो। ये इन्होंने यहाँ पे ऑफिशियली कहा। अगेन यहाँ पे आप देख पाओगे ये ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है of the foreign minister of Maldives. इन्होंने यहाँ पर यह कहा कि हम सोच रहे हैं Sri Lanka की रिक्वेस्ट के बारे में to assist Sri Lanka in facilitating Islamic funeral rites in the Maldives for Sri Lankan Muslims succumbing to COVID nineteen pandemic. अब जैसे ही ये न्यूज़ सामने आई कि Sri Lanka की सरकार ने मालदीव्स को कहा है कि हमारे देश के जो नागरिक है जो यहाँ पे मरे हैं मुस्लिम फेथ, इनको अपने देश में ले जाओ, यहाँ पे दफनाओ। अचानक से जो प्रोटेस्ट है इस इशू को लेकर बहुत ज़्यादा बढ़ गया। श्रीलंकन मुस्लिम्स ने यह कहा कि हम Sri Lanka के लोग हैं, ये हमारी ज़मीन है, हमें यहीं पे दफनाया जाएगा रिस्पेक्टफुली। आप ये नहीं कह सकते कि हमारी जो बॉडी है ये हमारे देश से कई किलोमीटर दूर ले जाके आप दफनाओगे। तो जैसे ये इशू सामने आया, Sri Lanka की सरकार पे बहुत प्रेशर बना और Sri Lanka की सरकार ने फिर क्लैरिफिकेशन करी कि श्रीलंकन मुस्लिम्स की जो यहाँ पे डेड बॉडीज़ हैं ये यहाँ पे हम दफनाएंगे इन मालदीव्स, ये अभी के लिए हम कर रहे हैं ड्रॉप। तो ये सब देखते हुए इसलिए Sri Lanka पे आज के समय यूएन के और वेरियस संगठनों के थ्रू आरोप ये लग रहा है कि यहाँ पे इस्लामोफोबिया बहुत ज़्यादा है। ये प्राइमरली मुस्लिम्स को टारगेट कर रहे हैं ड्यूरिंग दिस पेंडेमिक। रीजन ये लोग ये बता रहे हैं कि since because of this pandemic जो अर्थव्यवस्था है Sri Lanka की ये काफ़ी हर्ट हुई है। टूरिज्म एक बहुत ही बड़ा सेक्टर था इनकी इकोनॉमी का, वो आज के समय बिल्कुल परफॉर्म नहीं कर रहा। तो जो अनएम्प्लॉयमेंट है, लॉस ऑफ जॉब्स हैं, उस पर से लोगों का ध्यान हटाने के लिए ये यहाँ पे बढ़ावा दे रहे हैं इस्लामोफोबिया को। सो यहाँ पे देखना होगा कि क्या Sri Lanka अपनी पॉलिसी चेंज करता है यहाँ पर, या फिर ये लोग अपनी पॉलिसी में बने रहेंगे और इंटरनेशनल प्रेशर कैसे भी करके झेलेंगे। It it remains to be seen. तो ये एंड इस वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.